हेलो इस डेंट्स आज हम लोग परहेंगे रियल एनेथ रूट के बारे में क्या है रियल एनेथ रूट के बारे में टॉपिक एस्टार्ट करने से पहले कुछ को संस हम कर लें कुछ को संस आप से पूछ लें आपी बताइए रूट 4 इस गोल टुट होना चाहिए कि पलस मैंनश टू होना चाहिए आप सोचिए कि रूट एकस इसक्वाइर इसकाल टू एकस लिखें या पलस मेंनश एकस लिखें सामने टूफ फाल्स के को संस है minus 2 का square और to the power half कर दिए is equal to minus 2 क्या minus 2 का square to the power half कर लिए ये 2 और half multiply होके cut के 1 हो गया minus 2 का power 1 minus 2 ये true है या false है x q का cube root is equal to x x to the power 4 का fourth root is equal to x ये true है या false है तो maximum incidence को बहुत सब्सक्रा कलास हम लिये हैं तो जो एक अनभव है पुराना experience उसके धार पर ये बताएं कि बैक्सलों को लगता है कि ये तीनों true है उनका जवाब होता है कि root 4 is equal to plus minus 2 होगा root x square is equal to plus minus x या कुछ बच्चे x भी बोलते हैं लेकिन आज हम आपको बताएं कि यदि आप root 4 is equal to plus minus 2 होचते हैं तो ये गलत होचते हैं यदि root 4 is equal to plus minus 2 होचते हैं तो आप ये गलत होचते हैं root 4 का value cable 2 लिखना होगा आपको लगता होगा नहीं यह minus 2 भी होता है तो हम उसे explain कर रहे हैं कि minus 2 होता है या नहीं root x square is equal to x भी गलत है plus minus x भी गलत है तो बचानन अब दीज जैसी ये result ये formula ये सवाल लोग के सामने आता है तो उनके दिमाँ बस ये formula कहनता है कि a to the power m a to the power n is equal to a to the power m multiply n ऐसा है कि नहीं जैसी आप ये सवाल देखते हैं तो आपके मन में यही formula आता है कि आरे power तो multiply हो जाता है उस हिसाब से 2 और आप multiply हो जाना चाहिए और minus 2 का power 1 minus 2 होना चाहिए ये एक true statement है लेकिन ऐसा है नहीं और ये गलत है इसका answer minus 2 नहीं बलकि plus 2 होगा हम explain करेंगे आज के class में कि plus 2 कैसे होगा बले आपको ये बता लें कि x q का cube root is equal to x लिखना सही है मगर x to the power 4 का 4th root is equal to x लिखना गलत है आपको थो आश्चेर होगा कि similar situations है एक ही तरह की बात है मगर इसमें x सही है तो इसमें गलत कैसे हो गया तो चलिए one by one हम explain करें explanation पर आने से पहले कुछ बात हम उन student से कर लें जो ये समझते हैं कि root 4 is equal to plus minus 2 होता है maximum बच्चे यही जवाब दते हैं जहां भी हम class में पूछे हैं तो maximum बच्चों का यही जवाब होता है root 4 is equal to plus minus 2 उनसे मेरा सवाल है बताए तो root 3 कितना होता है तो वो कहेंगे root 3 is equal to 1.732 क्यों? नियम तो सब के लिए बराबर होना चाहिए यदि 4 का root बताते वक्त plus minus दोनों लगाते हैं तो फिर 3 का root बताते वक्त भी आपको plus minus दोनों लगाना चाहिए आपको कहना चाहिए root 3 is equal to plus minus 1.732 लेकिन क्या कहीं देखे है root 3 is equal to plus minus लिखा हो जहां भी आप देखे होंगे root 3 is equal to 1.732 ही देखे होंगे तो फिर मेरा सवाल है नियम तो दोनों के लिए बराबर होना चाहिए यदि 3 का root आप केबल positive में बताते हैं तो फिर यहां plus minus लगाते हैं इतना ही निया आपसे यह पूछा जाए root 3 और minus root 3 में क्या अंतर है तो आप कहेंगे root 3 positive है और minus root 3 negative है 5 में root 3 जोड़ देंगे तो मान 5 से बरा हो जाएगा और 5 में root 3 घटा देंगे तो मान 5 से छोटा हो जाएगा तो जो बातें 3 के लिए लागो है वही बातें 4 के लिए भी होना चाहिए यदि root 3 और minus root 3 में अंतर है तो फिर root 4 और minus root 4 में अंतर होना चाहिए root 3 positive है minus root 3 negative है तो root 4 positive और minus root 4 में negative होना चाहिए लेकिन जरा सोचिए यदि root 4 का value आप minus 2 भी लेते हैं तो फिर root 4 positive कैसे हुआ यदि root 4 plus minus 2 दोनों लगाते हैं तो फिर minus इधर minus लगा दें minus root 4 वो भी तो plus minus 2 दोनों रहा जाएगा तो फिर तो दोनों में कोई अंतर ही नहीं रहेगा यदि root 3 और minus root 3 में अंतर है तो root 4 और minus root 4 में अंतर होना चाहिए लेकिन यदि root 4 का मान plus minus 2 मान ला है तो फिर तो root 4 और minus root 4 में कोई अंतर नहीं होगा यदि root 3 positive है minus root 3 negative है तो root 4 को positive होना चाहिए minus root 4 को negative होना चाहिए 5 plus root 4 को 5 से बरा होना चाहिए 5 minus root 4 को 5 से छोटा होना चाहिए जोरने पे मान बरना चाहिए और घटाने पे मान घटना चाहिए बिल्कुल यहां के तरह लेकिन सोचिए जदि आप root 4 का मान minus 2 ले लेते हैं तो फिर root 4 positive कैसे है इन दोनों sentence में तो एक sentence जरूर गलत है या तो root 4 का मान minus 2 नहीं है या यदि root 4 का मान minus 2 हो सकता है तो फिर root 4 positive नहीं है ये दोनों बात एक साथ कैसे हो सकती है कि root 4 positive है और root 4 minus 2 भी है यदि root 4 का मान minus 2 मालने तो बताई तो 5 प्लस रूट 4 कितना होगा रूट 4 का मान मैनस 2 मालने तो यह हो गया मैनस 2 5 मैनस 2 इसकल टू 3 अरे 5 मैनस 2 इसकल टू 3 यह तो 5 से छोटा हो गया यहाँ पर रूट 4 का मान मैनस 2 मालने तो मैनस मैनस पलस हो जाएगा 5 plus 2 7 ये तो 5 से बढ़ा हो गया आपको ऐसा लगता है कि जोरने पे 5 से छोटा हो जाएगा घटाने पे 5 से बढ़ा हो जाएगा यदि 5 में root 3 जोरने से 5 से बढ़ा होता है तो 5 में root 4 जोरने से भी 5 से बढ़ा होना चाहिए जैसी बात थिरी के लिए इसी बात फोर के लिए भी होनी चाहिए तो एक गलत रिजल्ट को आप सही मान लीजिएगा तो फिर आप इन बातों को explain नहीं कर पाएंगे इतना ही नहीं आपको आगे दिखाएं ये क्वार्डिक क्यूशन सब कोई जान रहे होंगे कि a x square plus b x plus c is equal to 0 एक क्वार्डिक एक्वेशन है बसरते की a 0 नहीं हो x square coefficient 0 नहीं हो फिर ये एक क्वार्डिक एक्वेशन है इसके दो रूट्स होंगे x is equal to minus b plus minus root d by 2a d for discriminant यानि b square minus 4ac और थाथ इस क्वार्डिक के दो रूट्स होंगे minus b plus root d by 2a minus b minus root d by 2a लेकिन मेरा सवाल है क्या ये दोनों लिखना ज़रूरी है क्या हम सिर्फ इसी को लिखें तो हमारा काम नहीं चल जाएगा तो आप कहेंगे नहीं एक क्वार्डी के दो root होते हैं दोनों लिखना पड़ेगा तो मेरा सवाल है क्यूं आप ही तो कहते हैं कि root को solve होने से plus minus 2 मिल जाता है यदि root solve होने पे plus minus 2 हो जाता है यदि root 4 ये root solve होने के बाद ये root solve होने के बाद plus भी मिलता है, minus भी मिलता है तो फिर plus minus लगाने की क्या जरूत है आप plus minus मत लगाई आसे आप सिर्फ root लिखिए बाकी ये root solve होगा तो plus minus दोनों दे लेगा यदि ये root solve हो करके plus minus दोनों दे लेगा तो फिर minus वाला लिखने की क्या जरूरत हूँ plus minus लिखने की क्या जरूरत हूँ हम सिर्फ root का ही symbol देंगे और बाकी ये symbol खुद समाल लेगा plus में भी value देगा और minus में भी value देगा लेकिन ऐसा नहीं होता है आप जहां भी quadratic के roots देखते होंगे आप दोनों लिखा वह देखते होंगे तो फिर कहें कि एक गलत result को सही माल लीजिएगा तो फिर आप इन बातों का जवाब नहीं दे पाईएगा जैसे कि आप पहले भी एक गलत result को सही माल लिए तो आप इन्हें नहीं explain कर पा रहे थे तो अब चलिए explanation की और explanation की और हम बात करें explanation पर आने से पाहले एक और चोटा सा question कर लें आप ठीक है अभी तक तो हमने देख लिया कि root 4 is equal to plus minus 2 का हना गलत होगा क्योंकि यदि इसे सही माल ले तो कई situations को आप explain नहीं कर पा रहे हैं का discussion अभी हुआ लेकिन explanation सुरू करने से पहले एक और question आप से कर लें कि square root of 4 क्या होगा 2 या plus minus 2 तो इतना discussion के बाद कई ज़िगा हम class लिए इस topic पे तो इतना discussion के बाद लोगों को लगता रहे जब 2 सही है तो यहां भी वो 2 को सही बताते है और उनका जवाब होता है कि 2 सही है plus minus 2 गलत है इतना discussion हम लोगों देखें कि plus minus 2 लेने से गलत हो जाता है cable 2 लेना चाहिए तो उनका जवाब होता है कि square root of 4 cable 2 होगा plus minus 2 गलत है तो हम उन्हें बताएं कि इस बार plus minus 2 ही सही है और 2 गलत है इस बार square root of 4 plus minus 2 दोनों लिखना होगा तो कहेंगे यह कैसे हो गया कभी कहते है plus minus 2 गलत है और कभी कहते है plus minus 2 ही सही है यह क्या माज़रा है तो हम यह बताएं कि यदि बच्पन के दिनों से आप इसे वर्गमूल का चिन समझ रहे हैं इसे square root का symbol समझ रहे हैं तो यही आपने गलत पर लिया यह वर्गमूल का चिन नहीं है यह square root का symbol नहीं है यह तो और विस्फोटक बात हो गई बच्पन से जान रहे हैं कि वर्गमूल का चिन है और आज हम करें कि अगर आप ये पर लिए वर्गमूल का चिन है तो आपने गलत पर लिया तो चलिए अब ज्यादा विस्फूट न हो जाए हम explanation पर आते हैं explanation को properly theoretical अंदाज में करते हैं पहले theory की चर्चा थोरी से कर ले real nth root क्या है real nth root है let a and b are two real numbers such that a to the power n is equal to b अर्थात a पर power n करने से हमें b मिले then a is known as nth root of a real nth root of b क्या मतलब यदि a को a का power n करने से b मिले तो a को b का एक real nth root कहेंगे यदि a b real number है तो एक और फिर सुन लिजिए a to the power n करने से b मिले जैसे उधारन के लिए a को square करने से b मिला जहां a और भी real number है a को square करने से b मिला तो a को b का square root कहेंगे जैसे परहे न भी के a का power n करने से b मिले तो a को b का nth root कहेंगे बिल्कुल उसी तरह से a को square करने से b मिले तो a को b का square root कहेंगे उधारन के लिए for example 2 को square करने से 4 मिला तो 2 को 4 का square root कहेंगे minus 2 को भी square करने से 4 ही मिलता है minus minus plus हो जाएगा minus 2 को भी square करने से 4 ही मिलता है तो इस definition के मिताविक क्या definition a को square करने से b मिले तो a b का वर्गमूल है square root है तो minus 2 को square करने से 4 मिला तो minus 2 4 का square root है तो इस definition के मिताविक square root of 4 तो plus minus 2 दोनों होगा ये बिल्कुल सही है square root of 4 plus minus 2 दोनों होगा ये बिल्कुल सही है किसी भी positive real number के दो वर्गमूल होते हैं, दो स्कारूट होते हैं, किसी भी positive real number के दो वर्गमूल होते हैं, square root of 4, plus 2, minus 2, दोनों होगा, square root of 9, plus 3, minus 3, दोनों होगा, किसी भी positive real number के दो स्कारूट होते हैं, उनमें एक positive होता है, दुसरा negative होता है, तो किसी भी पॉजिटिव रियल नमबर के दो स्क्वाय रूट होते हैं, दो वर्गमुल होते हैं, जिस तरह से क्लास में हर बच्चों का रॉल नमबर अलग-अलग होता है, कि एक ही रॉल नमबर से दो बच्चे पुकारे जाते हैं? नहीं, एक ही रॉल नमर से दो बच्चे नहीं पुकारे जाते, हर बच्चों का रॉल नमर अलग-अलग है, उसी परकार, mathematics में हर बात के लिए सिंबॉल अलग-अलग है, आप एक ही सिंबॉल से positive square root और negative square root दोनों को नहीं पुकार सकते, positive square root के लिए अलग सिंबॉल है, negative square root के लिए अलग सिंबॉल है, और यह जो सिंबॉल आप पर हैं, बच्चपन के दिनों में, जिसे आप सिधे वर्गमूल कह दते हैं, यह वर्गमूल का चिन नहीं है, यह square root का सिंबॉल नहीं है, यह cable positive square root का सिंबॉल है, तो क्या लिखा हुआ है कि obviously all positive real numbers has two square roots, one of them is positive and the other square root is negative, nine के दो square root है, एक उसमें positive है और दूसरा negative है, the positive square root is also known as principal square root, positive square root को principal square root भी कहते हैं, अर्थात positive square root और principal square root को आप synonym समझ लिए, पर्यावाची सब्समझ लिए, positive square root या principal square root के लिए symbol है, root या power half, तो यह जो आप symbol बस्पन की दिनों में इस्तमाल करते हैं, यह वर्गमूल का चिन नहीं है, यह square root का symbol नहीं है, यह cable धनात्मक वर्गमूल का चिन है, positive square root का symbol है, जिसे principal square root भी कहते हैं, और उसका symbol आप इस तरह सी प्रयोग कर सकते हैं, फिर negative square root का क्या symbol होगा, negative square root के लिए कुछ भी ज़्यादा मेहनत नहीं करना है, बस उसी के पीछे minus लगा देना है, बस मैनस लगा दीजिए, तो यह symbol बन जाएगा, negative square root का अर्थाथ positive square root का symbol आप इस तरह से दीजिए, और negative square root का symbol आप इस तरह से symbol दे सकते हैं, negative square root का, ओके, तो फिर जहां भी आपको root 4 लिखावा मिले, उससे आप square root of 4 मत कहिए, 4 का बर्गमूल मत समझेए, square root of 4 का क्या जवाब होगा, पलस मैनस 2, लेकिन root 4 का क्या जवाब होगा, केबल 2, क्यूं, क्यूंकि यह वर्गमूल का चिन नहीं है, बलकि यह धनात्मक वर्गमूल का चिन है, और इसका एंसर केबल 2 होगा, तो फिर negative square root के लिए क्या करें, बस पीछे minus लगा दिए, यानि minus root 4 means negative square root of 4, square root of 4 तो plus 2 और minus 2 दोनों है, तो उसमें plus 2 positive है और minus 2 negative है, negative square root के लिए यह सिंबॉल है, तो negative square root of 4 कितना हो गया, minus 2, उसी परकार, यह positive square root of 9, केबल 3 होगा, minus 3 नहीं होगा, आपको यह बताएं, कि यह चुटी-चुटी बात है, junior classes में, class 8 में, class 9 में, NCRT book में लिखी हुई है, यह वर्गमूल की बात हैं, लोग बच्पन सी परते आ रहे हैं, बस गलती यह हो जाती है, कि वो इस symbol को वर्गमूल का चीन पर लेते हैं, जो गलत पर लेते हैं, लेकिन इसकी चर्चा तो बच्पन सी करते आ रहे हैं, लेकिन गलत तरीके से आप करते आ रहे हैं, आज आप जरूर सोच रहे होंगे, तो यह बात हैं, NCRT book में mention है, आप class 8 का NCRT book में यह chapter निकाल लिए, squares and square root, squares and square root chapter में असपश लिखा हुआ है, कि positive square root of a number is denoted by the symbol this much, इस symbol से केबल positive square root represent होते हैं, class 8 के NCRT book में असपश लिखा हुआ है, आप खोल के देख लीजिएगा, यह बाते किसकी हो रही हैं, यह NCRT book की बात हम कर रहे हैं, class 8 के NCRT book में, कि positive square root of a number is denoted by the symbol this much, for example, root 4 is equal to 2, not minus 2, root 9, NCRT book में लिखा हुआ है, not minus 2, root 9 is equal to 3, not minus 3, आप समझ सकते हैं, कि NCRT book में not minus 2, not minus 3, लिखने के पीछे, राइटर का क्या तात्यपरी हो सकता है, क्या भी प्राए हो सकता है, वो आपको यही समझाना चाहते हैं, कि positive का symbol है, आप यह गलती ना करें, आप minus 2 या minus 3 ना लिखे दें, यह बात class 9 के भी NCRT book में है, class 9 का NCRT book में, chapter number system, page number 6 में आप देख लिजेगा, एक remark करके लिखा हुआ है, लिखा हुआ है, recall that when we use the symbol root, जब भी यह symbol के इस्तेमाल करते हैं, जब कभी हम यह symbol इस्तेमाल करते हैं, तो we assume that हम यह मान के चलते हैं, कि it is the positive square root of the number, and so root 4 is equal to 2 only, not minus 2, and so root 4 is equal to 2, दाव, both of 2 and minus 2, are square roots of 4, यह NCRT का language है, हम NCRT का language को हुब अटार दिये हैं, आप किताब फ्लट के देख सकते हैं, page number 6 में, class 9, तो यह असपस सब्दों में लिखा हुआ है, कि both, both of 2 and minus 2, are square root of 4, 4 के वर्गमूल 2 और minus 2, दोनो हैं, even then root 4 is equal to 2 only, because the symbol root, represents only positive square root, तो, finally क्या रहा, कि this symbol is not the symbol of square root, but it is the symbol of positive square root, यह square root का symbol नहीं है, यह वर्गमूल का चिन नहीं है, बलकि यह धनात्मक वर्गमूल का चिन है, positive square root का symbol है, इसे हम ग्राफ से भी देखते हैं, आप यह धी, why is equal to root X का ग्राफ जानते हैं, नहीं जानते हैं, चिन्ता मत केजिए, sketching ग्राफ का भी हम special class सुरू करेंगे, बहुत ही zero level से ग्राफ स्टार्ट करेंगे, और एक अच्छे लेवल तक, एक top लेवल तक, आपको ग्राफ सिखा देंगे, हम ग्राफ में master बना देंगे, थोड़ा इंतिजार कीजिए, one by one हम वीडियो बना रहे हैं, हम जल्दी 12th board को ध्यान में रखते हुए, differentian chapter स्टार्ट कर रहे हैं, जल्दी J.E. main और J.E. advance को ध्यान में रखते हुए, limit chapter स्टार्ट कर रहे हैं, 9-10th के बच्चों के लिए, polynomial स्टार्ट कर रहे हैं, अभी सुरवात है, इसलिए थोड़ा सा वीडियो आने में देर हो जा रही है, लेकिन फिर daily वीडियो आएगा, थोड़ा इंतिजार कीजिए, अगर जानते हैं तो ठीक है ने तो आप देख लीजिए, यह root x graph negative side होता ही नहीं, क्योंकि यह symbol ही positive इसका root का, इसका value positive आएगा, तो फिर negative तरफ graph क्यों होगा, तो y is equal to root x graph negative side होता ही नहीं, आप इस graph के ध्यान दिए, अगर x का आप मान 4 डालेंगे, अगर x के जगह पर 4 डालेंगे, तो root x, यानि y का value केवल 2 मिलेगा, x यह पर 4 डालेंगे, तो y का value केवल 2 मिलेगा, minus 2 नहीं मिलेगा, क्योंकि negative तरफ तो graph ही नहीं है, कुछ लोगों का doubt होता है, वो कहते हैं ठीक है, हम समझ लिए कि positive का symbol है, लेकिन उसके माने में रहता है, वो कहते हैं ठीक है, root 4 का answer हम 2 ही करेंगे, लेकिन उसके माने में रहता है, कि power half करने से plus minus दोनों होता है, हम कहेंगे नहीं, यह भी गलत है, चाहे आप root लिखें, या power half लिखें, यह दोनों ही symbol है, positive square root का, यह दोनों ही symbol है, positive square root का, आप इसे अर्था, 4 to the power half को भी plus minus 2 लिखिएगा, तो यह गलत होगा, यह भी symbol है, positive square root का, हम इसे graph पे समझाते हैं, y is equal to 4 to the power x graph, यदि आप जानते हैं तो ठीक है, यह दिए फिर रिपीट कर दें, कि graph का class हमें special लेंगे, उसमें 0 लेवल से लेके, top level तक अदम graph में master बना देना है आपको, लेकिन अभी जानते हैं तो ठीक है नहीं, तो मान लीजिए, y is equal to 4 to the power x का graph इस तरह सता है, increasing order, increasing sense में, increasing model में, x command 0 डालने पर 1, x command half डालने पर 4 to the power half, 2, y is equal to 4 to the power x का graph, negative side नहीं होता, negative side मतलब जिदर y negative हो, negative side होता ही नहीं, और था 174 to the power x में x का मान कुछ भी डालेंगे, तो 4 to the power x का result positive में ही आएगा, तो फिर x का मान half डालेंगे, तो 4 to the power half positive में आएगा, negative में नहीं आएगा, इसलिए 4 to the power half is equal to plus minus 2 लिखेंगे तो वो भी गलत है ये दोनों एक ही symbol है और दोनों positive square root को symbol के लिए symbol है तो आप graph में x command half डालेंगे तो y command cable 2 मिलेगा इस तरह से 4 to the power half cable 2 होगा ना कि plus minus 2 होगा ये दोनों एक ही symbol है चलिए आगे बरते हैं अब आते हैं इस question पर क्या answer होगा ये question भी तो शुरू में जिकर था क्या answer होगा तो जैसी ये question आता है उस बक्त भी हम कहते हैं फिर से एक बार कहा दें कि जैसी ये सवाल आता है तो student की दिमाग में ये फावला कौन देता है कि a to the power m to the power n और m और n multiply हो जाता है पावर multiply हो जाता है तो exponents multiply हो जाते हैं वो 2 और हाप को multiply कर देते हैं तो minus 2 का power 1 मिलता है उन्हें minus 2 का power 1 यानी minus 2 मिलता है लेकिन हम बताएं ये गलत है ये गलत है क्योंकि कोई formula आप जब याद करते हैं तो साथ उसका condition भी जानी है आपको यहाँ explain करने से पहले कुछ questions दिखाएं which of the following is oblique r is oblique r का sense होता है कि one option भी हो सकते हैं या more than one option भी हो सकते हैं true for all non zero real a non zero मतलब zero नहीं है बांकि ये कुछ भी हो सकता है non zero real a इन में से कौन सा ही है तो जब कभी हम generali लोगों से पूछते हैं तो उनका जवाब होता है कि sir a, b, c, d सही है plus simplify होकर multiplication है बदलता है ये minus simplify होकर division बदलता है ये multiplication इस तरह से ये a, b, c, d चारो सही है लेकिन हम बताएं ये चारो गलत है आपको आज चल लगा रहे ये फावलात हम पढ़े हैं कई जगह पर हैं फिर ये गलत कैसे हो गया तो हम बताएं कि जब भी कोई फावला आप याद करते हैं तो साथ मुसका condition भी याद किजिए कि आखिर ये फावला लागू कभ होगा बरना आप वहाँ भी लगा दीजिएगा जहां ये फावला लगेगा नहीं तो जहां भी आप ये रिजल्ट लिखावा देखते हैं वहाँ असपस लिखा रहता है कि वेन एक ग्रेटर देन जीरो देन इस रिजल्ट साथ अप्लिकेबल अदर्वाइज नॉट ये रिजल्ट बना है एक पॉजिटिव के लिए अगर एक निगेटिव हो तो ये सारी रिजल्ट गलत है तो जब भी कोई रिजल्ट याद करते हैं तो साथ मुसका कनडिजन भी याद कीजिए वरना वहां भी लगा दीजेगा जहां इस result को नहीं लगना है जैसा कि आपने इस सवाल में लगाया आप सोच रहे हैं कि m और n multiply हो जाता है तो 2 और half multiply हो जाता है फिर minus 2 का power 1 minus 2 होना चाहिए लेकिन ये गलत है क्यों? क्योंकि यहां a negative है और जब base negative हो तो फिर ये result नहीं लगता है ये result या ये result तभी लगता है जब a positive हो result जब भी result याद करते हैं तो साथ में condition भी याद कीजिए कब हो सही है कब हो नहीं सही है तो फिर यहां कैसे solve होगा? तो बचपन से हम लोग परते आ रहे हैं कि पहले bracket के अंदर का work निभटा लेते हैं तब bracket के बाहर का work करते हैं आपको पहले minus 2 का square करना चाहिए power half अबाद में और जब आप board mass सब को ही परहे होगा तो खेर क्या बताए पहले bracket के अंदर का work करेंगे तब bracket के बाहर करेंगे तो minus 2 का square कितना हो जाएगा 4 और ये बन जाएगा 4 to the power half क्या बता है ये भी positive square root का symbol है चाहे 4 to the power half लिखिए या root 4 लिखिए दोनों का एक ही meaning है positive square root of 4 और इसका value cable 2 होगा 2 only cable 2 होगा ये बार बार only लिखने की जरद चली अब हम only नहीं लिखेंगे अब आप समझी गया है कि cable 2 होगा यानि यहाँ पर ये result लगा करके यहाँ पर ये फ़मला लगाईएगा तो आप गलत result पर आएगे यानि ये फ़मला लागू नहीं है यदि A negative होतो ये आप ये जो याद करते हैं कि root के अंदर दो बार हो तो एक बार बाहर आयाता आप क्या कहता है root के अंदर double हो तो एक बार बाहर आयाता ये गलत है इन जर्णर ये तभी सही है जब A positive हो यदि A negative हो तो ये गलत है नहीं ये किन हो तो आप एक्जाम्पल लेके आजमाईए इस result को हम A के value negative मिलेते हैं माल लेते हैं minus 2 multiply minus 2 आप क्या सोचते हैं कि दो बार A है तो A के बाहर आ गया तो दो बार minus 2 है तो एक बार minus 2 बाहर आ जाएगा ये सही है नहीं बिल्कुल गलत है कोई भी result के साथ उसका condition भी धियान में रखी तो फिर यहां क्या होगा फिर यहां क्या होगा तो हम यहां कहेंगे कि जब भी दो बार यहां पे तो फिर यहां क्या होगा तो दो बार minus 2 है ये भूल आप हरगीज ना करें कि एक minus 2 बाहर कर लिए तो फिर क्या करें पहले root के अंदर का work solve कर लीजिए यह minus 2 minus 2 multiply हो करके 4 हो जाएगा और यह बन जाएगा 4 और यह होगा positive square root of 4 2 only not minus 2 तो आप जो यह कोई भी result याद करते हैं यह गलत result हो जाएगा यदि A negative है तो जब तक A positive न लिखा हो हम इस result को गलत result कहेंगे क्या बताए यह result तभी सही होगा जब A positive है तो यहाँ तक clear है clear है कि minus 2 क्यों गलती है क्योंकि पहले bracket के अंदर का work करेंगे तो minus 2 का square बन जाएगा 4 और 4 to the power half symbol है positive square root का और इसका answer केवल plus 2 होगा तो शली यहाँ तक की बात आप समझ लिए तो अभी तक के class में हम क्या सीखे यही कि root 4 positive square root of 4 है अब बाकी next video में अगले class में हम सीखेंगे कि root 4 is equal to 2 तो सही है मगर root x square is equal to x गलत है फिर root x square is equal to क्या plus minus x लिख सकते हैं नहीं यह भी गलत है और जब यह दोनों गलत है तो फिर root x square को हम क्या लिखेंगे यह बात हम अगले video में सीखेंगे अगले class में सीखेंगे अगले class में हम इन questions का भी जिक्र करेंगे कि x q का cube root is equal to x लिखना तो सही है मगर x to the power 4 के 4th root को x लिखना गलत है गवर कीजे यह 5,5 गैंसील हो गया 2 और 6 कट के x q यह लिखना गलत है मगर similar situations 5,5 गैंसील हो गया 9 by 3,3 x q यह सही है एक ही तरह के situations है एक ज़िख गलत है एक ज़िख सही है यहा 7,7 और 99 कट गया अभी हम कहें भी थे कि अभी कुछ दिर पले चर्चा चल रही थी कि base निगेटिव हो तो m और n का multiplication नहीं करते यह power का multiplication नहीं करते यह 7,7 कट गया, 99 कट गया लेकिन यहां कर सकते हैं और यह minus 2 सही है यहां क्यों कर सकते हैं जबकि यहां गलत है इन बातों की द्याख्या अगले क्लास में करेंगे तो आज के क्लास में बस एक last question का जिकर कर पहले हम यही बात बता दे कि हमारा एक वीडियो है planning for mathematics उसमें शुरू के 17 मिनिट में हम किस तरह से video classes लेंगे उसका planning है और उसके बाद जो भी discussion किये इस तरह के धेर सारे questions और उसका answers है question और answer दोनों दिये है लेकिन उसका explanation आपको ढूणना है हम भी one by one explain कर रहे हैं लेकिन अगर आप इस video को नहीं देखें तो एक बार इस video को पूरा जरूर देखिएगा इस तरह का इसमें धेर सारे questions हैं आप पले उसे अपने से explain करने का प्रयास कीजिएगा मांकि हम तो one by one explain कर ही रहे हैं lastly एक homework आप लोगों के लिए और अभी तक जो इसके पहले का जो discussion था class 8, 9 के बच्चे भी समझें ये ध्यान में रखते हुए था लेकिन अब थोड़ा सा higher class के बच्चों के लिए हला कि higher class के बच्चे भी इन fundamentals पर धेर सारी गलतियां करते हैं इतना ही नहीं इस वीडियो में last time हम दिखाया थे का IIT का सवाल और IIT 83 का questions quadric question में जो हर जगर solution दिया हुआ है जबकि वो question ही गलत है और उसमें इसी Nth root का concept गलती है इसी Nth root का approach गलती है Nth root पे कई classes लगेंगे कम सकम 4-5 video class हमें बनाना होगा तो ये इसे आप Nth root का lecture 1 समझें फिर lecture 2 जल्दी वो video भी हम upload करेंगे तो ये बता दे planning of mathematics जो है इसमें इस तरह के धेर सारे questions हैं उनके answers दिये हुए हैं आप उसे खुझ से explain करने का परियास कीजिएगा पूरा दिमाग exercise हो जाएगा आप जड़ा परियास कीजिए और हम तुसे one by one explain करी रहे हैं तो यदि आप ये वीडियो नहीं देखें तो आप इसे पूरा जरूर देख लेंगे तो lastly एक homework की चर्चा करें और ये homework सारे residents के लिए मैं लें senior बच्चों के लिए या सारे वो DGV के लिए जो इस topic को पर सोच सकते हैं question है homework के तोर पर आज की video class के लिए homework कि minus one का power root two root two एक irrational number है minus one का power root two is equal to क्या होगा धेर सारे options दिये हुए हैं क्या सवाल है minus one to the power root two is equal to क्या होगा bracket में लिख दिये हैं कि one or more than one options में भी cracked एक या एक से ज्यादा options सही हो सकते हैं कैसे यदि आपका जवाब है one minus one का power root two is equal to क्या होगा चलि फ़र हम option सुना दें minus one का power root two is equal to क्या होगा पहला option है one दूसरा option है minus one तिसरा option है plus minus one चोथा option है आयोटा पाच्मा option है एक real number यह एक real number है च्छथा option है set of real numbers साथमा है an imaginary number एक कालपनिक संख्या आठमा है a set of imaginary numbers next है a set of complex numbers और लास्ट option है does not exist minus one to the power root two does not exist it is an indeterminate terms तो इसका जवाब क्या होगा यह निसी तुरुप से आप इस पे पूरा चिंतन करेंगे खुद से परियास करेंगे किताब में भी ढूनेंगे YouTube Chrome App पे भी जाकर कि इसको सर्च करेंगे और हमें reply जरूर करेंगे तो यह questions बहुत आज की class का बहुती महत्पून questions जो आपको Homer के तौर पे छोड़ रहे हैं इसे पूरा ढून निकालना है फिर हम भी इस पे एक वीडियो बनाएंगे कि हमारा क्या opinion है और इसका answer क्या होना चाहिए लेकिन पहले है कि आप इसे ढूंड ये और comments में हमें इसका reply जरूर दीजेगा इस questions का reply सब को देना है अपने अपने अस्तर से Google पे सर्च करके Chrome पे सर्च करके टीचर से डिसकस करके पूरा परियास करके इसका answer जरूर देना है comments आपके comments का हम इंतजार करेंगे तो इस बार comment box भरना चाहिए सिर्फ view ही मत केजिए इसका answer ढूर ढूर ना है आपको चलिए इसमें यहां लिखा हुआ है one or more than one options इसलिए लिखा हुआ है यदि आपका जवाब one है तो फिर आपके लिए इसका जवाब one भी सही है और a real number भी सही है one एक real number है तो आप a और e दोनों को tick लगाएंगे one एक complex number है तो आप उसे complex number भी समझ सकते हैं तो more than one options का मतलब यही हुआ कि एक से ज़्यादा option भी सही हो सकते हैं तो चलिए आपका क्या opinion है comment box में आप हमें share करें तो एक लंबा topic है 4-5 video lectures बनेंगे इस पर आपको हमारे साथ regular जुरे रहना है हम और आप मिल करके इस channel को जिसका नाम है SuccessFerous यह हमारा और आपका अपना channel है इसको एक सिखर तक एक उचाई देना है हम लोग मिल के परियास करें ओके ठैंक यू